नमस्कार दोस्तों, JASSI TECH में आपका हार्दिक स्वागत है। ऑल टाइम हाई पर ओपनिंग, ऑल टाइम हाई पर BankNifty की ओपनिंग हुई थी और अठारह तीन सौ के आसपास, अठारह तीन सौ नहीं, अठारह तीन सौ के आसपास आज ओपनिंग हुई Nifty 50 की। HDFC Bank और HDFC Limited यानी कि HDFC ट्विंस आज भरपूर तेजी दिखाई। बेसिकली मार्केट को ड्राइव ही वो कर रहे थे। BankNifty में HDFC Bank जो एक टाइम पे सात आठ परसेंट तेज था और Nifty में HDFC Limited, दोनों ही टॉप गेनर हैं BankNifty में HDFC Bank, और अगर Nifty में देखें तो HDFC Bank plus HDFC Limited दोनों ही टॉप गेनर्स हैं आज के। तो दोस्तों आज एक बड़ी विचित्र कहानी है, बहुत बड़ा गैप अप हुआ और गैप अप के बाद दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि आज अगर आप एफ आई आईज और डी आई आईज का डेटा देखेंगे ना, तो एफ आई आईज और डी आई आईज दोनों ही बाइंग में है। 615 करोड़ के नेट बाय में डी आई आईज बैठे हैं और लगभग तीन हजार नौ सौ अट्ठावन करोड़, लगभग चार हजार करोड़ के नेट बाय में एफ आई आईज, यानी कि इसका मतलब यह है कि भाई ये जो एफ आई आईज हैं ये तो नहीं चाहते कि मार्केट गिरे, ये गिरने नहीं देंगे मार्केट को, जो लग रहा है। बट जैसा कि कहा जाता है, when everything is well in the market it is time to sell in the market. When everything looks well in the market it is time to sell in the market. Please remember this. चलिए आगे देखते हैं दोस्तों, अब आज किस तरह से, आज मैं सुबह लाइव आया था आप लोगों के साथ और लाइव पर हमने BankNifty पे कुछ ट्रेड, एक ट्रेड दिया भी था। आइए जरा वो देखते हैं कि क्या हुआ आज, किस तरह से चला। 15 मिनट्स के चार्ट पे मैं आपको लेके चलता हूं। देखिए आज बयालीस हजार के ऊपर ओपनिंग हुई, बयालीस हजार दो सौ के ऊपर ओपनिंग हुई और मैंने तभी ये कहा कि भाई बयालीस हजार दो सौ के ऊपर जब तक दो सौ छत्तीस के ऊपर ना जाए तब तक आप कॉल में मत आइएगा, या फिर बयालीस हजार सड़सठ जो फर्स्ट fifteen minutes, first five minutes का लो था उसके नीचे जब तक ना जाए तब तक हम पुट में नहीं आएंगे। पुट का हमारा टारगेट था बयालीस हजार और बयालीस हजार के बाद सेकंड टारगेट था इकतालीस नौ सौ चौंतीस। हमें टारगेट अचीव हो गया। हाँ, तकलीफ जरूर हुई उस टारगेट को आने में, लंबा समय जरूर लग गया, जितनी जल्दी चाहते थे उतनी जल्दी नहीं आया। इकतालीस नौ सौ चौंतीस का जैसे ही हमारा लेवल आया है उसके बाद वहां से सपोर्ट लेके इसने वापस दौड़ना शुरू किया। तो जब ये 42,067 इसने क्रॉस किया तब वहां से एक कॉल बनती थी for the possible target of 42,236, नहीं कहूंगा 225 30 के करीब का ही हमारा टारगेट था। तो 36 पे ऐसा था कि हो सकता है वहां से दोबारा से सेलिंग आ जाए, लेकिन उसने काफी ऊपर तक लेके गया और जब ये वापस बयालीस दो सौ छत्तीस इसने तोड़ा नीचे के लिए तो क्लियर हो गया कि भाई बयालीस दो सौ छत्तीस सस्टेन नहीं कर पा रहा, बयालीस दो सौ छत्तीस से नीचे अब धकेला जाएगा, सेलर्स यहाँ से एक्टिव होंगे। और फिर से हमारा टारगेट था 42,067 का, और जी 42,067 के आसपास बिल्कुल 70-75 तक आके फिर ये बयालीस हजार से ऊपर को दोबारा गया और फिर ये बयालीस दो सौ छत्तीस को हिट करता रहा। उसी बयालीस हजार सत्तर और बयालीस दो सौ छत्तीस के बीच बीच में मार्केट घूमती रही, जैसा कि फ्राइडेज को होता ही है। चलिए दोस्तों, अब जरा Nifty पे भी देख लेते हैं, Nifty पे क्या हुआ, Nifty पे भी क्या हमारे लेवल्स पे ही काम हुआ है, आइए जरा देखते हैं। देखिए Nifty पे आज गैप अप ओपनिंग हुई थी और फर्स्ट 15 मिनट्स पे मैंने कहा था, फर्स्ट 15 मिनट्स का हाई लो मार्क कर लिया था। लो जो फर्स्ट 15 मिनट्स का उसको आज तोड़ने के लिए मार्केट गई ही नहीं। हाई तोड़ा तो आपको टारगेट था वहां से अठारह तीन सौ बहत्तर, अठारह तीन सौ बहत्तर तो नहीं आया, ठीक है, अठारह तीन सौ बहत्तर नहीं आया, लेकिन अठारह तीन सौ बासठ के करीब, बासठ जरूर आया। हाई आज लगा वो बिल्कुल लास्ट में जाके लगा 18362। तो पुट में बैठने का आज कोई काम था ही नहीं। ये देखिए यही सेटअप था और ये सेटअप आप लोगों को सुबह सुबह दिया गया था that this is the setup and work upon it and you should be in profits. Now my dear friends, अब मैंने आपको बता दिया है एफ आई आईज तो हैं बाइंग में। अब जरा एक बार देख लेते हैं कि आज की जो कहानी है उसमें हुआ क्या क्या। देखिए मैंने कहा आपको HDFC limited और HDFC bank दोनों लगभग लगभग क्या छह छह परसेंट के करीब तो इनको क्लोजिंग में हाई पे बंद हुए हैं, छह परसेंट प्लस में तो बंद हुए ही हुए हैं। एक टाइम ऐसा था जब ये आठ आठ परसेंट अप में थे आज। You can understand the bullishness कितनी थी इनमें। इन्फी भी बुलिश था, टेक महिंद्रा, HCL टेक, ये सब बुलिश थे। वहीं Eicher Motors, Hero MotoCorp, SBIN, Britannia, Eicher Motors अच्छी खासी मार पड़ रही थी, हीरो मोटोकॉर्प को भी अच्छी खासी मार पड़ रही थी, एसबीआई, ब्रिटानिया और एम एंड एम ठीक ठाक मार तो इसमें भी पड़ी है। सिर्फ 12 स्टॉक्स थे आज डिक्लाइंस में। और सुबह सुबह अगर आप देखोगे तो फर्स्ट 5 मिनट्स में मैं देख रहा था 50 के 50 Nifty के स्टॉक्स जो एडवांसेस में थे, मतलब हैरान था मैं, बहुत हैरानगी की बात थी वो। एडवांसेस में 37 और डिक्लाइंस में 12 और एक अनचेंज्ड। अब जरा Nifty बैंक की बात देख लेते हैं। Nifty बैंक के ऑलरेडी चार्ट्स में मैंने आपको बता दिया किस सेटअप पे बात हुई है। तो आज का जो लो है वो है 41,918। जब ऊपर से गिरा था तो हमारा टारगेट क्या था, 41,934 या 43, जो भी टारगेट था वो हिट हो चुका था। अब ओपनिंग आज बयालीस एक सौ तिरसठ पे हुई है, हाई लगाया है बयालीस तीन सौ पैंतालीस का, बयालीस एक सौ सैंतीस पे क्लोजिंग और इकतालीस नौ सौ अठारह पे लो। अब अगर आप देखोगे, आप कहोगे साहब इतना तेज कैसे हो सकता है, साढ़े पांच सौ पॉइंट ऊपर बंद हुआ है, पांच सौ तैंतीस पॉइंट, जबकि 7 स्टॉक्स जो bank Nifty के थे वो डिक्लाइंस में थे, जिसमें उन साथ में एक बादशाह बैंक जो कोटक है वो भी था, एसबीआईएन भी उनमें था। लेकिन दोस्तों अकेला HDFC bank आज इतना तेज था, छह सात परसेंट आठ परसेंट तेजी, उसने पूरी की पूरी मार्केट को हिला के रखा था। और अगर ये बैंक, अगर ये HDFC bank या HDFC थोड़े और तेज हो गए तो साहब कोई भी लेवल अब इसके लिए ऊपर का बचेगा नहीं, सब ऊपर जो लेवल आप सोच सकते हो वो लेवल्स आएंगे।
क्योंकि अब तक लोग कह रहे थे, अब तक किसी को कहता था भाई अब क्या रह गया, अब तो कुछ चलने को रहा ही नहीं। तो मैं यही कहता था अब HDFC Bank है, अगर वो चलता है तो बयालीस हजार आता है, और बयालीस हजार आज उसने सस्टेन किया। सबसे अच्छी बात यह सस्टेन किया क्योंकि ये सस्टेन कर रहा था, बाकी सभी बैंकों में मार पड़ रही थी। एक्सिस बैंक काफी पिट चुका है, आपको मालूम है क्या हाइस थे इसके, वहां से पिट के नीचे आया। इंडसइंड बैंक भी थोड़ा बहुत जोर दमखम लगाता था, बट एसबीआई में भी अब आपको मालूम है हमारा टारगेट क्या था। एसबीआई में मैं क्या बोलता था, 610, 612, बस 600 पे आ गया है आज। 1900 से ऊपर मैं कोटक को अभी नहीं देख रहा हूं। चलिए दोस्तों अभी एक बार देख लेते हैं कि आपको मंडे को किस तरह से BankNifty और Nifty पर काम करना, जो एकेडमिक लेवल्स हैं वो किस तरह से हमारे आते हैं। अब जरा मैं इसको हटा देता हूं सर, रिमूव कर देता हूं, ऑल दी ड्राइंग्स को मैंने रिमूव कर दिया है यहाँ से, और पहले Nifty 50 पर ही हम लोग बात करेंगे। अगर हम डेली चार्ट पे अभी Nifty को देखें तो आपको कुछ समझ में आएगा कि डेली चार्ट पर ये देखिए क्या कोई गैप है? गैप तो नहीं है, गैप तो Nifty में अभी कोई गैप ऐसा नहीं है कि गैप फिलिंग होगा, गैप नहीं है, because already एक गिरावट थी ऊपर से। अब ये जो बीच में जो था ये एक अलग से गैप अप हो गया और वो सस्टेन भी हो गया। Gap up is not a problem. अब एक बार आरएसआई पे हम लोग चलते हैं, आरएसआई देखते हैं कि आरएसआई क्या कह रहा है Nifty 50 का। अगर आप Nifty 50 का आरएसआई देखेंगे तो ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट ये ओवरबॉट ट्रेजेक्टरी में जाने को बिल्कुल तैयार बैठा है। अगर BankNifty की बात करते हैं तो BankNifty पर भी आपको पता चलेगा क्या सिचुएशन है। BankNifty की भी कमोबेश कुछ वैसी ही स्थिति है। BankNifty भी कह रहा है कि भाई मैं भी अब यहां से ओवरबॉट ट्रेजेक्टरी में आने की पूरी पूरी भरपूर तैयारी कर रहा हूं। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है ऊपर का ट्रेड लेते वक्त। और आज जो कैंडल बनी है वो क्या बनी है, BankNifty पर देखेंगे तो एक स्पिनिंग टॉप कैंडल बनी है। अब ये याद रखना है कि स्पिनिंग टॉप कैंडल बड़ी ही ऐसी कैंडल होती है जो चेंज ऑफ ट्रेंड कर सकती है। चलिए पहले BankNifty पर ही देख लेते हैं। BankNifty पर आज का लो और हाई पहले मार्क करते हैं। आज का लो है BankNifty पर, ये रहा आज का लो इकतालीस नौ सौ अठारह, इकतालीस नौ सौ सत्रह। इसको हम लोग मार्क करेंगे रेड से, और इसके बाद हम ऊपर वाला जो लेवल है आज हमारा वो है बयालीस तीन सौ पैंतालीस, forty two thousand three forty five, बयालीस हजार तीन सौ पैंतालीस। इसको मैं जरा कोऑर्डिनेट्स में कर देते हैं 345।
बयालीस हजार तीन सौ पैंतालीस। तो ये आज के हाई लो हैं, देख लीजिए आप दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ से अब मैं इसको लेता हूं वन आवर के चार्ट पे, लेवल्स देखते हैं कि किस तरह से आपको काम करना चाहिए। पहले सेल लेवल्स देख लेते हैं। पहला सेल लेवल जो आपको मिल गया है इकतालीस हजार नौ सौ अठारह, नौ सौ सत्रह, इसके नीचे अगर जाता है BankNifty तो आपको लेवल मिल सकता है इकतालीस हजार आठ सौ पांच तक का, इकतालीस नौ सौ सत्रह के नीचे मिल सकता है इकतालीस हजार आठ सौ पांच तक का। और अगर इकतालीस हजार आठ सौ पांच भी टूटता है दोस्तों तो आपको लेवल एक बार को इकतालीस हजार सात सौ दस, सात सौ नौ तक मिल सकता है। यस बिल्कुल इकतालीस सात सौ नौ। और अगर इकतालीस सात सौ नौ भी टूटता है, देखिए आजकल लेवल्स गैप अप करा के गैप डाउन करा के अलग बात है, बट आजकल जो लेवल्स आ रहे हैं वो इसी तरह से आ रहे हैं कि सौ सौ दो दो सौ पॉइंट पर ही कहानी टिकी हुई है। अगर उसके नीचे गया तो 41,594 तक आपको एक बार को BankNifty नजर आ सकता है। Now let us talk about ऊपर के लेवल्स। अब ऊपर के लेवल्स तो आपको मैंने बोल ही दिया है कि सारे के सारे अभी यहाँ से खुले हैं। हमारा जो फर्स्ट टारगेट जो यहाँ से आ रहा है वो आ रहा है बयालीस हजार पांच सौ बीस का, 42,520 का, 42,520 is our target from here. इसके ऊपर अभी मैं ज्यादा नहीं सोच रहा हूं, अभी मैं यही सोच रहा हूं कि बयालीस तीन सौ पैंतालीस के ऊपर बयालीस पांच सौ बीस। अब जरा चलते हैं Nifty 50 की ओर और Nifty 50 पर देखते हैं। अब दोस्तों ये याद रखिएगा कि Nifty 50 अभी भी वीक है, BankNifty बहुत तेजी से बहुत ऊपर जा चुका है, लेकिन Nifty 50 अभी भी उसके बनस्पत वीक नजर आता है। हालांकि आज Nifty 50 ने एक ट्रेंड जो अपसाइड का 15 मिनट्स के चार्ट पे देखोगे तो आपको नजर आएगा कि तब 15 मिनट का एक ट्रेंड आपको नजर आ रहा है। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कि Nifty 50 पर आपको किस तरह से ट्रेड करना बनता है। तो अठारह दो सौ साठ के जब तक नीचे ना जाए तब तक आपको सेल नहीं करना है। अठारह दो सौ साठ के अगर नीचे जाता है तो आपको जो लेवल, नेक्स्ट लेवल जो आपको दिखाई दे सकता है वो दिखाई दे सकता है आपको एक बार को अठारह दो सौ पंद्रह, एटीन टू हंड्रेड फिफ्टीन। और अगर एटीन टू हंड्रेड फिफ्टीन भी कटता है my dear friends, then you might be able to see eighteen one nine one. और अगर अठारह एक सौ नब्बे इक्यानवे कट गया नीचे के लिए तो आपको लेवल मिल सकता है अठारह एक सौ तिहत्तर, अठारह एक सौ चौहत्तर का। लेकिन दोस्तों हम लोग तो भाई बुलिश लोग हैं, let us सी कि आपको बुलिशनेस या फिर बुलिश ट्रेड में कब आना है, बाय में कब आना है। आपको तभी बाय ट्रेड में आना है जब अठारह तीन सौ बासठ जो आज का हाई है उसके ऊपर जब तक नहीं चलता तब तक आपको <clears throat> अप ट्रेंड में नहीं आना है। और हम इसको करते हैं अब ग्रीन। 18362, 18362 के बाद ही आपको ट्रेड लेने की वो है। एकेडमिक जो हम लोग बात करते हैं, एकेडमिकली आपको तभी बनता है 18362 के ऊपर जब ये चलने लगे तभी हमको बाय ट्रेंड में आना है। अब 18362 के बाद जो लेवल्स आएंगे हमारे वो भी एक बार हम लोग नजर से निकाल लेते हैं, देख लेते हैं कि क्या लेवल्स 18362 के बाद हमारे आने चाहिए। 18362 के बाद आपको आएगा 18410 का लेवल, 18410 एंड 18410 अगर टूटा तो दोस्तों आपको आएगा 18468, 18467 68 के करीब आपको लेवल्स आ सकते हैं। ये लेवल्स अभी मेरे को जो Nifty 50 पर आते हुए आगे नजर आते हैं। तो अब दोस्तों ये याद रखिएगा कि ये जो लेवल्स हैं ये सिर्फ और सिर्फ एकेडमिक राय है मेरी, ये मेरा अपना ओपिनियन है और इसको कोई बाय सेल की सलाह के तौर पे ना ले। अब दोस्तों आपको अगर अच्छा लगा है, चैनल अच्छा लगता है, वीडियो अच्छा लगा है तो आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। और हाँ, अगर टेलीग्राम से जुड़ना चाहते हैं तो लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, आप टेलीग्राम से भी जुड़ सकते हैं। पर दोस्तों लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा और आपके कमेंट्स जो होते हैं ना, वो जो आपका फीडबैक होता है उस पर मैं हर कमेंट पर अपना रिप्लाई देता हूं। आपका नेगेटिव हो चाहे पॉजिटिव फीडबैक हो, जो भी फीडबैक हो आप जरूर दीजिएगा, ताकि फीडबैक से ही पता चलता है कि हम क्या इंप्रूवमेंट्स कर सकते हैं या हम लोगों को ये पता चलता है कि लोगों की डिमांड क्या है। तो आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोगों ने समय निकाला है वीडियो देखने के लिए। और रात्रि में 8 बजे हर रोज मैं लाइव भी आता हूँ, कोशिश रहती है हर रोज लाइव आने की। Nifty BankNifty पर चर्चा करते हैं, उसका प्रोग्राम का नाम है स्टॉक मार्केट डिस्कशन, ठीक है। आप लोग जरूर ज्वाइन कर सकते हैं, सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और दोस्तों शेयर कीजिएगा। आपका ये वीकेंड अच्छा जाए और मंडे भी आपका बहुत शानदार जाए, यही मेरी मंगल कामना है। शुक्रिया, नमस्कार, धन्यवाद।